Yes, so hello everyone, Hitesh here and today we gonna talk about the web series called Ms. Marvel. आज हम इसके सीजन फर्स्ट के एपिसोड सिक्स या फिर कहें कि इसके फिनाले के बारे में बात करने वाले हैं। और जिन लोगों को अभी तक ये नहीं पता कि आखिर क्यों मैंने इस वीडियो को डिले कर दिया था, तो फिफ्थ एपिसोड के स्टार्टिंग के कुछ पल देख लीजिएगा, आपको सारी कहानी समझ में आ जाएगी कि आखिर क्यों मैंने इसे होल्ड पर डाल दिया था। और अगर बात करूं मैं गेम ऑफ थ्रोन्स की कि आखिर मैंने उसके सीजन फर्स्ट और सीजन सेकंड को एक्सप्लेन कर देने के बाद में थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ को क्यों नहीं एक्सप्लेन किया, तो उसका मेन रीजन ये है कि हर एपिसोड को एक्सप्लेन कर देने के बाद में उस पर आ रहे थे कॉपीराइट क्लेम्स और साथ ही स्ट्राइक। तो मेरे भाइयों, अगर स्ट्राइक आने के बाद में चैनल ही नहीं बचेगा तो वीडियो का क्या अचार डालोगे। And that is the only reason I quit this series of Game of Thrones. Season one और सीजन टू को काफी बेहतरीन तरीके से मैंने वीडियो क्लिप्स के साथ एक्सप्लेन करके डाल रखा है। अगर पसंद आए तो देखो, शेयर करो, उस पर व्यूज बढ़ाओ यार, वैसे भी व्यूज की कमी आ चुकी है। लेकिन हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि सीजन थ्री, फोर और फिफ्थ के लिए बार बार कमेंट्स करना बंद कर दो। So now without wasting time चलिए आते हैं इस सिक्स्थ एपिसोड की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। लास्ट पार्ट में हमने देखा कि किस तरीके से नूर डायमेंशन के ओपन होने की वजह से नजमा और उसके बाकी के साथी मारे गए थे, मगर मरने से पहले नजमा ने अपनी पावर्स को अपने बेटे कामरान में ट्रांसफर कर डाला था और कामरान अपने आप को छिपाते हुए ब्रूनो के घर पहुंच गया था। लेकिन उसे ढूंढते हुए डीओडीसी के ड्रोन्स पहुंच गए थे और वहां पर एक जोरदार धमाका हो चुका था। और इसी के साथ इस एपिसोड की स्टोरी कंटिन्यू होती है, जहां पर हम व्यूअर्स ये देख पाते हैं कि इस वक्त ब्रूनो कामरान को लेकर डीओडीसी की नजरों से छिपाने के लिए रेलवे स्टेशन पहुंचकर एक ट्रेन को पकड़कर आगे निकल रहा था, लेकिन उसका पीछा करते हुए डीओडीसी के एजेंट्स भी पहुंच जाते हैं। अब उनसे अपना बचाव करने के लिए जैसे ही कामरान अपना हाथ आगे बढ़ाता है तो उसकी पावर, जो कि क्रिस्टेलियन पावर थी, वो उन्हें वहीं पर रोक देती है और इसी की मदद से वो दोनों अपनी जान बचाकर वहां से भाग जाते हैं। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है कमाला पर, जो कि इस वक्त अपनी फैमिली के साथ वापस से अपने घर न्यूजर्सी आ चुकी थी। यहाँ पर कमाला अपनी फैमिली को ये बताना चाहती थी कि जिस नाइट लाइट की बात आपने टीवीओ में सुनी थी और जिसके पीछे पूरा शहर पागल हो रहा है, वो कोई और नहीं बल्कि वो मैं खुद हूँ। मगर इस बात को सुनने के बाद में फैमिली का कोई अच्छा खासा रिएक्शन नहीं था, क्योंकि मुनीबा ने उन्हें पहले ही बता दिया था कि नाइट लाइट और कोई नहीं बल्कि हमारी बेटी कमाला ही है। मगर उसी वक्त वहां पर उसकी बेस्ट फ्रेंड का कॉल आता है और वो बताती है कि ब्रूनो अपने घर पर नहीं है, साथ ही उसकी दुकान सर्कल क्यू में एक ब्लास्ट भी हुआ है, तो मैं जितना जल्दी हो सके मदद के लिए आना पड़ेगा। तभी कमाला अपना बैग जमाने लगती है ब्रूनो की मदद के लिए, लेकिन तभी मुनीबा उससे रोक लेती है और कहती है कि अगर तुम्हें बाहर जाना ही है तो क्यों ना इसे पहन कर जाओ, और वो उसे एक डब्बा देती है जिसे खोल कर देखने पर कमाला को ये पता चलता है कि उन्होंने कराची से उसके लिए एक बहुत ही अच्छा सूट लेकर आया है। और अब देरी किस बात की थी, कमाला उस कॉस्ट्यूम को पहनकर निकल पड़ती है अपने बाकी के फ्रेंड्स को बचाने के लिए। यहाँ ब्रूनो अपनी और कामरान की जान बचाते हुए नाकिया से मिलने के लिए मस्जिद में पहुंच जाते हैं और कहते हैं कि यही सबसे सेफ प्लेस है। तो नाकिया कहती है कि ऑलरेडी डीओडीसी को पता है कि तुम लोग यहाँ पर जरूर आओगे, इसलिए ये छिपने की सही जगह नहीं है। तुम छिपने के लिए स्कूल का इस्तेमाल कर सकते हो क्योंकि आज स्कूल की छुट्टी है और सिर्फ वही एक ऐसी जगह है जहाँ पर डीओडीसी का दिमाग नहीं लगेगा तुम लोगों को ढूंढने के लिए। तुम टेंशन मत लो, मैं कमाला को भी इस बारे में बता दूंगी और वो भी तुम्हारी मदद के लिए जल्द ही वहां पर पहुंच जाएगी। लेकिन डीओडीसी की तेज नजरों से कौन ही बच सकता था और इस वक्त वो भी मस्जिद में पहुंच जाते हैं, जिसके बाद पूछताछ शुरू होती है। लेकिन ब्रूनो और कामरान दोनों ही तेज दिमाग थे जो कि उनके आने से पहले ही अपने आप को बचाकर वहां से निकल पड़े थे। उसी वक्त उनके बचाव के लिए वहां पर कमाला भी पहुंच जाती है और कहती है कि आखिर प्लान क्या है, जहां पर वो दोनों बताते हैं कि हमें नाकिया ने स्कूल में छिपने के लिए कहा है और अब ये तीनों ही स्कूल में छिपने के लिए पहुंच जाते हैं। जब ये तीनों ही वहां पर पहुंचते हैं तो कमाला करीम को फोन करती है और बताती है कि मुझे यहाँ कुछ प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ रहा है, लेकिन तुम मेरी एक मदद कर सकते हो। अब वो मदद क्या है वो गाइज मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। स्कूल में छिप जाने के बाद में थोड़ी देर में यहाँ पर नाकिया भी पहुंच जाती है और जब ये चारों बचने का प्लान बना रहे थे उसी वक्त वहां पर आमिर भी पहुंच जाता है क्योंकि उसे अपनी बहन की फिक्र हो रही थी। और अब जैसा कि हम सभी व्यूअर्स जानते हैं कि कमाला अपनी ड्राइंग स्किल्स में काफी ज्यादा माहिर थी, तो वो ब्लैक बोर्ड पर आगे करने वाली स्ट्रेटजीज को अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस कर रही थी, जहां पर उसका प्लान था कि स्कूल के अंदर वो लोग हमला कर नहीं सकते, उन्हें हमें स्कूल से बाहर निकालना पड़ेगा और अगर वो लोग स्कूल में आ जाते हैं तो उन्हें हमें पकड़ना आसान हो जाएगा, इसलिए सबसे पहली चीज है उनका ध्यान भटकाना, तो क्यों ना हम सभी एक जैसी ही हुडीज पहन लें। साथ ही अब हर किसी को एक एक काम बांट दिया था। नाकिया का काम था बेसबॉल हॉल में जाकर वहां से बॉल्स को इकट्ठा करना, वहीं पर आमिर का काम था कुल्हाड़ियों को लेकर आना और जैजी का काम था अपने फॉलोअर्स को लाइव जाकर ये बताना कि हम लोग स्कूल के अंदर मुसीबत में हैं, हमारी मदद के लिए स्कूल के बाहर आ जाइए। और इस पूरे प्लान के एग्जीक्यूशन के बाद में स्कूल के बाहर काफी सारी भीड़ आ जाती है। इस भीड़ को देखकर डीओडीसी के हेड डीवर को ये कॉल करके बताते हैं कि जितना जल्दी हो सके पुलिस को वहां से लेकर हट जाओ, क्योंकि अगर नॉर्मल सिविलियंस को कुछ भी हमला या फिर कोई भी नुकसान हुआ तो हमारे डिपार्टमेंट के ऊपर बात आ सकती है। लेकिन डीवर काफी चालाक थी, उसे तो अपने काम को पूरा करना ही था, इसलिए वो एक छोटी सी कमांडो की टुकड़ी को स्कूल के अंदर भेज देती है। लेकिन दूसरी तरफ कमाला की टीम भी कहाँ चुप रहने वाली थी, वो भी अपनी फुल तैयारी में थी। और जैसे ही कमांडोज की टीम अंदर आती है तो यहाँ पर कमाला के सभी साथी मिलकर उन पर धमाधम हमला कर डालते हैं और कामरान को पूरी तरीके से बचाने की कोशिश करते हैं। लेकिन इसी बीच हम लोग ये भी देख पाते हैं कि इस वक्त कमाला और कामरान इन दोनों के ही बीच में प्यार की कलियां खिलने लगी थी। लेकिन इनका प्यार ज्यादा देर तक टिकने वाला कहाँ था, क्योंकि डीओडीसी के सारे कमांडोज ने इन्हें घेर लिया था। इस वक्त कामरान काफी ज्यादा पॉजेसिव हो चुका था और कमाला की जान बचाने के लिए वो उन्हीं पर हमला कर डालता है, जिसकी वजह से वो एजेंट्स तो जान से मरते मरते ही बचे थे। उसे लगता है कि यहाँ पर रुकना ज्यादा देर खतरे से खाली नहीं होगा, इसलिए वो यहाँ से बाहर निकल जाता है। मगर बाहर भी पुलिस फोर्स कामरान को खत्म करने के लिए पहुंच चुकी थी और वो उसके ऊपर फायरिंग करने लगती है, लेकिन तभी बीच में कमाला आ जाती है और अपनी शील्ड की मदद से उनकी तरफ आती हुई गोलियों को रोक लेती है। कमाला जानती थी कि कामरान एक अच्छा इंसान है, वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता, मगर ये बात डीवर को कौन समझाता और वो अपनी हाईटेक वेव गन से उनके ऊपर शूट कर देती है। बाहर खड़ी पब्लिक और कमाला के मॉम डैड उन्हें ऐसा करने से मना करते हैं, मगर डीवर है जो रुकने का नाम नहीं ले रही थी। इस वजह से कामरान को गुस्सा आ जाता है और वो उसी टैंक को उठाकर दूर फेंक देता है, लेकिन वो टैंक तो पब्लिक की ओर गिरने वाला था। इसी बीच वहां पर कमाला आकर अपनी पावर से उसे रोक लेती है। इस बात को देखकर सभी लोग काफी खुश होते हैं कि आखिर कमाला ने उनकी जान बचा ली। जहां एक तरफ कमाला सभी लोगों के सामने एक सुपर हीरो बन चुकी थी, वहीं दूसरी ओर कामरान उन सभी के लिए एक सुपर विलन हो चुका था और हर कोई कामरान को बुरा भला कह रहा था। इस वजह से उसका गुस्सा अपने काबू में नहीं रहता और कामरान अपनी पावर्स का यूज करते हुए उन सभी को भगाने की कोशिश करता है, लेकिन वो पावर्स तो अनजाने में उन सभी की जान लेने लगती है। कमाला इस बात को जानती थी कि अगर वो अपनी पावर्स को यहाँ पर खड़े रहकर यूज करता रहा तो उसकी क्रिस्टलियन पावर हर किसी की जान ले लेगी, इसलिए उसकी इन शक्तियों को रोकना पड़ेगा। तब कमाला अपनी पावर से वहां पर एक छोटा सा डूम बना देती है और उस डूम के अंदर जाकर कामरान को ये समझाती है कि तुम कोई सुपर विलन नहीं बल्कि एक सुपर हीरो। पब्लिक ने तुम्हारी सोच को बदल दिया है, मगर मैं जानती हूँ कि तुम अंदर से एक अच्छे इंसान हो। लेकिन कामरान का ये कहना था कि हम लोग चाहे पब्लिक के लिए कितना ही अच्छा सोच ले, वो तो हमें बुरा ही समझेंगी और अब तो हम नॉर्मल हो भी नहीं सकते। तब वहां पर कमाला का यह कहना था कि आखिर हमें नॉर्मल होना ही क्यों है, इन पावर्स ने हमें डिफरेंट बनाया तो आगे चलकर ये पावर ही हमें सपोर्ट करेगी। मैं चाहती हूँ कि प्लीज तुम शांत हो जाओ। और अब फाइनली कमाला के समझाने के बाद में कामरान शांत हो जाता है। और अब जैसा कि कमाला ने अपने बेस्ट फ्रेंड करीम को अपनी मदद के लिए बोला था, तो वो उसकी मदद यही थी कि करीम अपने दुश्मन यानी कि नो डायमेंशन के जिन्नों को सहारा दे और वह जमीन में एक छेद करके कामरान को वहां से भगा देती है। पोर्टल के ओपन होने पर हर कोई ये देखता है कि जमीन में एक छेद हो चुका है और वहां से कामरान भाग चुका है। लेकिन डीवर इस वक्त भी कमाला के पीछे पड़ी थी और वो अपने सैनिकों को कहती है कि जितना जल्दी हो सके कमाला को पकड़ लो। लेकिन इस बात से वहां खड़ी पब्लिक गुस्सा जाती है और अब तो वो उन पुलिस वालों के सामने आकर कमाला की ओर से खड़े हो जाते हैं कि तुम कमाला को टच भी नहीं करोगे क्योंकि वो हमारी सुपर हीरो है, उसने हमारी जान बचाई ना कि हमारी जान ली। वहीं पर डायरेक्टर का कॉल भी डीवर को आ जाता है और वो कहता है कि जब मैंने तुम्हें कहा था कि पुलिस वालों को वहां से हटा लो तो तुमने क्यों नहीं हटाया, अब तो समझो तुम्हारी नौकरी गई। और ये सुनते ही डीवर वहां से निकल पड़ती है। वहीं हम व्यूअर्स ये देख पाते हैं कि अब हर कोई जो कि उस भीड़ में मौजूद था ऑनलाइन आकर कमाला के बारे में अच्छे अच्छे कमेंट्स कर रहा था कि किस तरीके से उन बुरे लोगों से कमाला ने हमारी जान बचाई। हर कोई लाइव आकर काफी खुश था।
वहीं सीन शिफ्ट होता है उसी सीक्रेट हाइड आउट पर जहां पर कामरान पहुंच चुका था करीम से मिलने के लिए। वहीं इस एपिसोड की एंडिंग में हम देख पाते हैं कि कमाला अपने विंडो के बाहर बैठकर सोच रही थी कि आखिर जो वो कर रही है वो सही है या गलत। तभी उसके पिता वहां पर उसके पास आ जाते हैं और उससे एक बात कहते हैं कि क्या तुम्हें पता है कि हमने तुम्हारा नाम कमाला क्यों रखा? क्योंकि तुम बहुत ही मिन्नतों के बाद पैदा हुई थी, तुम्हारा पैदा होना एक कमाल था और इसी वजह से हमने तुम्हारा नाम कमाला रखा। तो कमाला कहती है कि क्या एक सुपर हीरो बनने पर मेरा ये नाम मुझ पर सूट करेगा? तभी उसके पिता कहते हैं कि कमाला का वैसे इंग्लिश में मतलब होता है marvel, तो क्यों ना Ms. Marvel रखा जाए। और यहीं से उसे अपना एक नया नाम मिल जाता है, यानी कि Ms. Marvel. और वो अगेन निकल पड़ती है दुनिया को बचाने के लिए। अब यहाँ पर Ms. Marvel के लास्ट एपिसोड में टोटल दो क्रेडिट सीन है, एक है मिड क्रेडिट और एक है पोस्ट क्रेडिट। मिड क्रेडिट में हम ये देख पाते हैं कि इस पूरे इंसिडेंट्स के एक हफ्ते बाद में ब्रूनो और नाकिया आकर कमाला से मिलते हैं और बताते हैं कि कामरान ने उसकी महंगी गाड़ी हमें सौंप दी है। तो कमाला कहती है कि इससे बढ़िया कमाल की बात आखिर और क्या हो सकती है, हम लोग अब अमीरों की तरह इस महंगी गाड़ी में घूमेंगे। लेकिन जाने से पहले ब्रूनो से एक बात और बताता है कि मैंने जब तुम्हारे डीएनए पर research करी तो मुझे ये पता लगा कि तुम काफी ज्यादा अलग हो, तुम्हारे डीएनए में कुछ तो खास बात है। लेकिन कमाला उसकी बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देती और ये सब वहां से निकल जाते हैं। और इसी के साथ मिड क्रेडिट सीन यहीं पर खत्म होता है। वहीं पर शुरुआत होती है पोस्ट क्रेडिट सीन की, जहां कमाला अपने घर आई होती है। तभी उसका कड़ा चमकने लगता है और वो अचानक से Ms. Marvel से कैप्टन marvel में बदल जाती है। और इसी तगड़े सस्पेंस के साथ ये शानदार एपिसोड भी यहीं पर खत्म होता है। सो गाइज, आपको ये पूरी सीरीज और ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे लाइक और comment करके जरूर बताइएगा। और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं इसके बाद में she Hulk की सीरीज आप लोगों के लिए लाने वाला हूँ। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।